Hello friends, welcome back to Goal Indian Army. Friends, इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं NDA के बारे में। आप सभी जैसा कि जानते हैं कि NDA के द्वारा आप डायरेक्ट डिफेंस में ऑफिसर की पोस्ट पर ज्वाइन हो सकते हैं, ये आप सभी जानते हैं। तो इस वीडियो में आज मैं आपको बताऊंगा कि NDA में जाने के लिए, NDA का एग्ज़ाम देने के लिए, इसके पूरे सिलेक्शन प्रोसीजर में शामिल होने के लिए आपकी जो उम्र सीमा है यानी कि age limit है वो कितनी होनी चाहिए, मिनिमम कितनी होनी चाहिए और मैक्सिमम कितनी होनी चाहिए। इसके साथ ही एजुकेशन qualification आपका कितना होना चाहिए NDA का फॉर्म भरने के लिए, किस सब्जेक्ट का होना कंपलसरी है और कौन सी सब्जेक्ट के लिए कौन कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है, पूरी डिटेल इस वीडियो में आज आपको मिलने वाली है। इसके साथ ही Height के बारे में मैं बताऊंगा कि आपकी जो Height है NDA में फॉर्म भरने के लिए वो कितनी होनी चाहिए, NDA में ज्वाइनिंग के लिए मिनिमम Height मेल और फीमेल की कितनी होनी चाहिए। इस वीडियो में आज मैं आपको मेल इसके साथ ही फीमेल दोनों कैंडिडेट के बारे में फुल क्राइटेरिया बताने वाला हूं। तो दोस्तों ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है, तो ये वीडियो आप ज़रूर देखिएगा। अगर आप भी डिफेंस में जाना चाहते हैं NDA के द्वारा, आपका भी सपना है ट्वेल्थ के बाद NDA के द्वारा डिफेंस यानी कि Indian Army, एयरफोर्स या नेवी में ऑफिसर बनने का, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए साथियों, बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो साथियों सबसे पहले मैं बात करूंगा आपकी Height के बारे में। तो चलते हैं अपनी स्लाइड की तरफ। तो यहाँ पर जो आपकी Height है ये हमने स्लाइड बना रखी है ताकि कोई भी दिक्कत हमको ना हो। तो यहाँ पर आपकी जो Height है आर्मी विंग के लिए, फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आप सभी को बता देना चाहता हूँ कि NDA का जब आप फॉर्म अप्लाई करते हो तो वहाँ पर आपको तीन चॉइस मिलती हैं। आर्मी विंग में आप जाना चाहते हैं, नेवी विंग में जाना चाहते हैं या फिर आप एयरफोर्स विंग के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। ये तीन विंग होती हैं। आप किसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं ये फिल करना होता है, इसकी प्रेफरेंस वहाँ पर देनी होती है। तो अगर आप आर्मी विंग के लिए अप्लाई कर रहे हैं, आपका सपना है कि आप NDA के द्वारा आर्मी में ऑफिसर बने, तो यहाँ पर जो मेल कैंडिडेट हैं उनकी Height मिनिमम एक सौ सत्तावन, वन फिफ्टी सेवन सेंटीमीटर होनी चाहिए और फीमेल कैंडिडेट की मिनिमम Height 152 सेंटीमीटर होनी चाहिए। तो ये तो हो गई NDA में आर्मी विंग के लिए मेल और फीमेल की Height. तो अब देखते हैं यहाँ पर नेक्स्ट। यहाँ पर अब दोस्तों मैं बता देता हूँ, अगर आप नेवी विंग में जाना चाहते हैं, इंडियन नेवी में जाना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको नेवी विंग के लिए अप्लाई करना पड़ेगा NDA में। तो यहाँ पर मेल कैंडिडेट की मिनिमम Height 157 सेंटीमीटर होनी चाहिए और फीमेल की 152। तो यहाँ पर आर्मी विंग और नेवी विंग के लिए सेम ही Height क्राइटेरिया यहाँ पर रखा हुआ है, तो ये चीज़ आपको अच्छे से पता होनी चाहिए। तो अब देखते हैं यहाँ पर एयरफोर्स के बारे में। तो दोस्तों एयरफोर्स में दो विंग होती हैं। एयरफोर्स में एक होती है ग्राउंड ड्यूटी ब्रांच और दूसरी होती है फ्लाइंग ब्रांच। तो एयरफोर्स विंग में दो तरीके की ब्रांच होती हैं। तो जो जीडी ब्रांच है, ग्राउंड ड्यूटी ब्रांच है, वहाँ पर मेल कैंडिडेट की Height एक सौ सत्तावन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर होनी चाहिए, यानी कि 157.5 सेंटीमीटर मेल कैंडिडेट की Height होनी चाहिए अगर आप आर्मी विंग में ग्राउंड ड्यूटी ब्रांच के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। और वहीं फीमेल कैंडिडेट की जो मिनिमम Height है वो 152 सेंटीमीटर होनी चाहिए ग्राउंड ड्यूटी ब्रांच के लिए। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। तो ये तो हो गया आर्मी विंग में ग्राउंड ड्यूटी ब्रांच का। अब यहाँ पर नेक्स्ट ब्रांच देख लेते हैं एयरफोर्स में। नेक्स्ट ब्रांच है फ्लाइंग ब्रांच। तो दोस्तों फ्लाइंग ब्रांच के लिए अप्लाई करने के लिए मेल कैंडिडेट की मिनिमम Height 162.5 सेंटीमीटर होनी चाहिए, यानी कि हिंदी में बात करें तो एक सौ बासठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर आपकी मिनिमम Height होनी चाहिए मेल कैंडिडेट की। और बात करें फीमेल कैंडिडेट की तो फीमेल कैंडिडेट की भी यही Height रखी गई है 162.5 सेंटीमीटर, क्योंकि आप सभी जानते हैं फ्लाइंग ब्रांच के लिए आपको जो है वहाँ पर फ्लाइंग ब्रांच के लिए आप जा रहे हो तो आपकी जो Height है वो बिल्कुल आपकी फिट होनी चाहिए, क्योंकि जब आप एयरफोर्स में फ्लाइंग ब्रांच में पायलट की प्रैक्टिस करते हो तो वहाँ पर आपकी जो Height है, आपके जो हैंड हैं, आपके जो लेग हैं, उनकी जो लेंथ है वो बिल्कुल सटीक होनी चाहिए। इसी वजह से 162 सेंटीमीटर Height यहाँ पर मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट की सेम ही रखी गई है फ्लाइंग ब्रांच के लिए। तो ये चीज़ आपको जानकारी इसकी होनी चाहिए। तो फ्रेंड्स ये तो हो गया Height क्राइटेरिया के बारे में। NDA में आर्मी, एयरफोर्स और नेवी तीनों विंग के बारे में मैंने आपको बिल्कुल ओपनली बता दिया, कोई भी डाउट यहाँ पर आपके लिए नहीं छोड़ा है। तो अब हम यहाँ पर नेक्स्ट बात करते हैं age limit के बारे में। यहाँ पर बहुत सारे कैंडिडेट्स यहाँ पर कंफ्यूज रहते हैं कि age limit क्या रहती है NDA में। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूँ NDA की जो age limit है वो बहुत ही कम रहती है। यहाँ पर मिनिमम एज आपकी जो अप्लाई करने की है साढ़े पंद्रह साल होनी चाहिए और मैक्सिमम साढ़े अट्ठारह साल। साढ़े पंद्रह से साढ़े अट्ठारह साल के बीच अगर आपकी एज है तो ही आप NDA के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये age limit बहुत ही कम देते हैं NDA में जाने के लिए। तो अगर आपकी age limit साढ़े पंद्रह से साढ़े अट्ठारह साल के बीच है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये तो हो गई age limit के बारे में। अब बात करते हैं यहाँ पर एजुकेशन qualification के बारे में। तो यहाँ पर आर्मी विंग के लिए विंग वाइज यहाँ पर डिवाइडेड है। अगर आप आर्मी विंग के लिए अप्लाई कर रहे हैं NDA के द्वारा तो आप सिंपली ट्वेल्थ पास होने चाहिए किसी भी सब्जेक्ट से, चाहे आपके पास आर्ट हो, कॉमर्स हो, साइंस हो, बायोलॉजी हो, मैथ हो, कुछ भी हो। आप अगर आर्मी विंग के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप सिंपली ट्वेल्थ पास होने चाहिए और यहाँ पर कोई भी परसेंटेज लिमिट नहीं है, आप सिंपली पास होने चाहिए। तो आप NDA में आर्मी विंग के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये तो हो गया आर्मी विंग के लिए NDA में qualification. अब देखते हैं यहाँ पर air force and navy wing के लिए। अगर आप NDA में एयरफोर्स और नेवी विंग के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास ट्वेल्थ क्लास में मैथ, फिजिक्स और केमिस्ट्री ये तीन सब्जेक्ट होने कंपलसरी हैं।
यानी कि साइंस साइड का स्टूडेंट ही इसके लिए अप्लाई कर सकता है। और मैथ, मैथ होनी चाहिए। अगर आपके पास मैथ नहीं है, ट्वेल्थ क्लास में बायो है, तो आप एयरफोर्स और नेवी विंग के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। केवल मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री ये तीन सब्जेक्ट होने ज़रूरी हैं, तभी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। तो ये डाउट आपका मैंने क्लियर कर दिया, क्योंकि कैंडिडेट फिर बाद में पूछते हैं कि सर क्या बायो के कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, तो यहाँ पर मैंने आपको बता दिया बायो के कैंडिडेट अप्लाई नहीं कर सकते एयरफोर्स और नेवी विंग के लिए। मैथ के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, मैथ होना कंपलसरी है ट्वेल्थ क्लास में। तो ये डाउट आपका क्लियर हो गया होगा। क्वालिफिकेशन के बारे में मैंने आपको बता दिया। और यहाँ पर एक चीज़ मैं और बता दूं आपको कि अगर आप ट्वेल्थ क्लास में अपीयरिंग है, यानी कि ट्वेल्थ क्लास में स्टडी कर रहे हैं, तो भी आप NDA का फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अगर आप ट्वेल्थ क्लास में पढ़ रहे हैं तो इसके पूरे सिलेक्शन प्रोसेस में आप शामिल हो सकते हैं। लेकिन फाइनल सिलेक्शन होने से पहले, जब फाइनल सिलेक्शन में आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, तब तक आपको ट्वेल्थ की ओरिजिनल मार्कशीट लानी होगी। तब तक अगर आपका रिजल्ट आ जाता है तो कोई भी दिक्कत यहाँ पर आपको नहीं होती। तो फाइनल सिलेक्शन में ही ट्वेल्थ की मार्कशीट मांगते हैं, वरना अगर आप ट्वेल्थ क्लास में स्टडी कर रहे हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और ये चीज़ तो आप सभी को पता ही होगी कि सिलेक्शन प्रोसेस में मिनिमम सिक्स से एट से वन ईयर तक लग जाता है इसके फाइनल सिलेक्शन तक। चाहे कोई भी वैकेंसी हो उसके फाइनल सिलेक्शन तक मिनिमम सिक्स मंथ से एट मंथ या वन ईयर लग ही जाता है। तो इसी वजह से ये रूल रखा गया है कि अगर कोई कैंडिडेट ट्वेल्थ क्लास में स्टडी कर रहा है तो वो भी NDA का फॉर्म अप्लाई कर सकता है, क्योंकि इसमें जो age limit है बहुत कम दी जाती है। तो यही कारण है कि अगर आप ट्वेल्थ क्लास में पढ़ रहे हैं और आप NDA के द्वारा Indian Army, एयरफोर्स या फिर नेवी में जाना चाहते हैं तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों ये चीज़ें मैंने आपको बता दी। अब यहाँ पर एक चीज़ और बता देता हूँ मैं आपको कि NDA के द्वारा जब आपका पूरा सिलेक्शन प्रोसीजर हो जाता है, आप सेलेक्ट हो जाते हैं, तो आपको कौन सी पोस्ट दी जाती है। तो यहाँ पर आपको लेफ्टिनेंट की पोस्ट दी जाती है सबसे पहले। जब आपका NDA में सिलेक्शन हो जाता है, ट्रेनिंग हो जाती है, पास आउट परेड हो जाती है, उसके बाद आपको लेफ्टिनेंट बनाया जाता है। तो यहाँ पर ये चीज़ मैंने आपको बता दी कौन सी पोस्ट आपको दी जाती है NDA के द्वारा। तो दोस्तों ये जानकारी मैंने आपको फुल इन्फॉर्मेशन दे दी है। ये जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक तो जरूर कीजिएगा। और दोस्तों NDA से जुड़ी छोटी से छोटी जानकारी जानने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अगर कोई भी डाउट या दिक्कत है तो आप हमें कमेंट में लिख दीजिएगा, हम उसके ऊपर भी आपको वीडियो बना देंगे। और जैसे ही NDA की वैकेंसी आएगी उसका पूरा क्वालिफिकेशन, सिलेक्शन प्रोसेस, कब NDA में क्या होता है, पूरी जानकारी आपको हमारे चैनल पर मिलेगी। इसीलिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।
और कोई भी दिक्कत हो तो आप हमें कमेंट में लिख दीजिएगा, या फिर Instagram पर आप हमें फॉलो करके वहां पर हमसे कोई भी पर्सनली क्वेश्चन पूछ सकते हैं। Instagram का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से जाकर हमें कोई भी पर्सनली क्वेश्चन आप पूछ सकते हैं। तो साथियों, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, वंदे मातरम।